TallyHelp videos में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप TallyPrime में कंपनी डेटा को रिपेयर करने की आवश्यकता और रिपेयर करने की प्रक्रिया समझेंगे। चलिए देखते हैं आपको किन परिस्थितियों में कंपनी डेटा रिपेयर करने की आवश्यकता पड़ेगी। आपको TallyPrime में डेटा रिपेयर करने की आवश्यकता कई कारणों से पड़ सकती है, जैसे कि system crash, disk failure, data corruption या फिर कोई और कारण जिससे एरर्स आ सके। चलिए अब देखते हैं TallyPrime में कंपनी डेटा रिपेयर कैसे किया जाता है। रिपेयर करने से पहले कंपनी डेटा का बैकअप लेना सही रहेगा। अगर रिपेयर के बाद डेटा पुनः प्राप्त न हो पाए तो बैकअप आपको डेटा वापस पाने में सहायता करेगा। आप डेटा का बैकअप लेने की प्रक्रिया हमारे वीडियो से सीख सकते हैं। अब कंपनी डेटा को रिपेयर करने के लिए TallyPrime खोलकर F1 दबाएं, ट्रबल शूटिंग, रिपेयर चुनें। उस कंपनी डेटा को चुनें जिसे रिपेयर करना है। आप या तो डेटा के पाथ को स्पेसिफाई पाथ का उपयोग करके पेस्ट कर सकते हैं या सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव कर सकते हैं। कंपनी डेटा चुनें और एंटर दबाएं। यदि आपने डेटा का बैकअप लिया हुआ है तो backup company data before repair को नो सेट करें। अब R दबाएं और रिपेयर की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। पहले पड़ाव में TallyPrime पूरे डेटा और उसके रिपेयर होने की क्षमता की जांच करता है। दूसरे पड़ाव में मास्टरों एवं वाउचरों का वापस गठन होता है और तीसरे और आखिरी पड़ाव में डेटा को फिर से अनुक्रमानिक किया जाता है, जिससे सारे टेबल्स एवं रिपोर्ट्स को प्राप्त किया जा सके। करप्ट डेटा जो प्राप्त नहीं हो पाया है वह tally के फोल्डर में tally.rew file में उपलब्ध होगा। tally के फोल्डर को खोलें। Tally.rew file पर राइट क्लिक करें, एडिट विथ नोटपैड चुनें। जैसा कि आपने देखा, जो डेटा प्राप्त नहीं हो पाया था वह यहाँ उपलब्ध है। इन मास्टरों और वाउचरों को पुनः प्राप्त करने के लिए आपको TallyPrime में वही डेटा फिर से एंटर करना पड़ेगा। चलिए अब देखते हैं एडवांस्ड रिपेयर कैसे होता है। आपको एरर ट्रेल MGR.900 या डीबग लोकेशन एरर जैसे एरर्स भी आ सकते हैं। इन मामलों में आपको उच्च रिपेयर की प्रक्रिया का उपयोग करना पड़ेगा। उच्च रिपेयर के लिए Windows + R दबाएं। एप्लीकेशन के पथ को कॉपी करें।
Tally एप्लीकेशन पर जाएं, राइट क्लिक करें, लोकेशन के सामने जो लिंक है उसे कॉपी करें और विंडोज रन में पेस्ट करें। एक स्पेस दें और कंपनी डेटा का पाथ दें, जैसे कि डी डेटा को क्वोट्स के बीच में डालें, फिर एक स्पेस दें और 0 एंटर करें। TallyPrime खुलेगा। उसके बाद भाग 2 में बताई हुई प्रक्रिया के अनुसार डेटा रिपेयर करें। जैसा कि आपने देखा, TallyPrime में आप मिनटों में डेटा रिपेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप करप्ट हुए डेटा को पहचान सकते हैं और उन मास्टरों और वाउचरों को अपने कंपनी डेटा में दोबारा एंटर कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए help.tallysolutions.com पर जाएं।